शासकीय हाई स्कूल में हो रहे गुणवत्ताहीन कार्य का विरोध जताते हुए एनएसयूआई ने कलेक्टर के नाम तहसीलदार को सौंपा ज्ञापन, धरना प्रदर्शन की दी चेतावनी। दरअसल मामला बड़वारा तहसील के विलायत कला ग्राम का है, जहाँ चर्चित उन्नयन हाई स्कूल का निर्माण कार्य करोड़ों की लागत से कराया जा रहा है, जिसके लगातार गुणवत्ताहीन कार्य कराए जाने की शिकायत सामने आ रही है। वहीं आज एनएसयूआई विधानसभा अध्यक्ष मोहम्मद इसराइल कई दर्जनों छात्रों के साथ बड़वारा तहसील कार्यालय के सामने जमकर नारेबाजी करते हुए तहसीलदार को ज्ञापन सौंपते हुए कहा कि विलायत कला स्कूल के निर्माण कार्य ठेकेदार के द्वारा शासन के मापदंड को दरकिनार कर किया जा रहा है, जो आने वाले समय में बेकसूर छात्रों के जान के लिए खतरा बन सकता है। हाल ही में पीआईयू विभाग ने बिल्डिंग की जांच कर टर्मिनेट करते हुए निर्माण कार्य पर रोक लगाई थी। साथ ही जिला शिक्षा विभाग अधिकारी ने भी बिल्डिंग को स्वीकार नहीं करने की बात कही थी, लेकिन अब प्रशासन की मिली भगत के कारण ठेकेदार को गुणवत्ताहीन कार्य कराए जाने की अनुमति दे दी गई है, जो छात्र हित में नहीं है। इस पूरे मामले में जल्द से जल्द जांच कराई जाए। सात दिवस के भीतर कार्रवाई न होने की दिशा पर भारतीय राष्ट्रीय छात्र संघ उग्र आंदोलन व धरना प्रदर्शन के लिए बाध्य होगा।
विलायत कला शासकीय हाई स्कूल में निर्माण कार्य चल रहा था, जिसमें कई बार शिकायत की गई ठेकेदार द्वारा गुणवत्ताहीन कार्य कराए जा रहे हैं। दीवार पूरी खराब हो चुकी हैं, उन दीवारों को प्लास्टर कराया जा रहा है। ठेकेदार को टर्मिनेट करने के बाद भी ठेकेदार का कार्य निरंतर जारी है। ठेकेदार ये कह रहा है कि मैं, मेरी सरकार है और मेरी सरकार होने के बाद भी कलेक्टर और पीआई विभाग मेरी जेब में है और मैं जैसा चाहूँगा वैसा कार्य करूँगा। तो भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन आज एक होकर छात्र हितों की लड़ाई के लिए तहसीलदार को ज्ञापन दिया, तहसीलदार महोदय को ज्ञापन दिया है ताकि उसमें उच्च गुणवत्ता की जांच हो।
अगर नहीं होती कार्रवाई तो क्या करेंगे आप?
यदि सात दिवस के अंदर कार्रवाई नहीं होती तो उग्र आंदोलन एनएसयूआई के द्वारा किया जाएगा, जिसकी जवाबदारी ही शासन प्रशासन की होगी। सूचित किया था, सारे विभाग को सूचित किया था और लोकायुक्त को भी सूचित किया था, मुख्य लोक निर्माण, मुख्य सचिव लोक निर्माण को भी सूचित किया था, लेकिन आज दिनांक तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। इससे यह सिद्ध होता है कि भाजपा की जो सरकार है उस सरकार में पूर्ण रूप से भ्रष्टाचार को जोर दिया जा रहा है। माननीय मुख्यमंत्री जी कहते हैं, लेकिन ठेकेदार भी, ठेकेदार के द्वारा भी ये बात कही जा रही है कि भाई शासन प्रशासन मेरे, शासन मेरे जेब में है, तभी तो उसको टर्मिनेट करने के बाद भी।
इसी बीच इसी बीच शिक्षा विभाग से भी कोई उच्च अधिकारी वहाँ पहुँचे थे और उन्होंने कहा था कि।
हाँ, शिक्षा विभाग के उच्च अधिकारी वहाँ पर पहुँचे थे। उन्होंने ये कहा था कि बिल्डिंग हमारे छात्रों के लिए नहीं है, छात्रों के लिए नहीं बनी है, छात्रों के हिसाब से नहीं बनी है और इसको हम नहीं एक्सेप्ट करेंगे। परंतु ठेकेदार के द्वारा राजनीतिक दबाव से और शासन प्रशासन की विभाग की मिलीभगत से कार्य जारी है अभी तक।
9 Bharat Samachar के लिए कटनी से शिवांश मिश्रा की रिपोर्ट।